Hello friends, welcome back to YouTube channel. चलिए आज की रेसिपी आपके साथ शेयर करते हैं। आज हम बनाने जा रहे हैं tende ki subzi. इसीलिए हम कढ़ाई लेंगे और उसमें थोड़ा सा जीरा और हींग डालकर उन्हें अच्छे से गोल्डन ब्राउन करेंगे। जैसे हमारा जीरा गोल्डन ब्राउन हो जाएगा, हम इसे हल्का सा हिलाएँगे और इसमें कटे हुए प्याज डाल देंगे। यहाँ पर हमने दो बड़े साइज़ के प्याज लिए हैं, जिन्हें हमने यूँ लंबे लंबे चॉप कर लिया है। अब इन्हें हम अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने देंगे। tende ki subzi बहुत टेस्टी बनती है और ये जल्दी से बनकर तैयार हो जाती है। आप इसे सर्व करने के लिए रोटी, चपाती, पूरी, परांठा के साथ सर्व कर सकते हैं। जब तक हमारे प्याज गोल्डन ब्राउन हो रहे हैं, तब तक आप वीडियो को लाइक ज़रूर करें। यहाँ पर हमारे प्याज गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं। फिर हम इसमें ऐड कर देंगे टमाटर और फिर हमने इसके ऊपर से ऐड कर दिए हैं कटे हुए टिंडे। यहाँ पर हमने इनको लंबे लंबे काट लिए हैं। सबसे पहले अच्छे से वॉश करें और फिर इनको काट लें। टेस्ट के अकॉर्डिंग हम मसाले ऐड करेंगे। नमक, लाल मिर्च पाउडर, यहाँ पर हमने तीखी वाली ऐड की है और फिर हम कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे। हल्की सी हल्दी और वन चम्मच धनिया पाउडर। अब हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि हमारी सब्ज़ी इतनी टेस्टी बने कि जो भी खाए वो उंगलियाँ चाटते ही रह जाए। इस वीडियो में हम इस सब्ज़ी के अंदर बिल्कुल भी पानी नहीं ऐड करेंगे। हम इसे ऐसे ही कवर कर देंगे लो फ्लेम पर और इसे सेवन से एट मिनट तक के लिए पकने देंगे और बीच बीच में हिलाते रहना है। देखिए, हमने बीच बीच में हिलाया था, ये कुछ इस तरीके की बन चुकी है। बहुत ही यम्मी दिखाई दे रही है। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और अब हम इसे गार्निश करने के लिए ऊपर से ऐड कर देंगे हरा धनिया। और इस टाइम पर हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे क्योंकि हमारी सब्ज़ी बिल्कुल बनकर तैयार है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.